बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी दोस्तों, आज की इस वीडियो में ए, बात करेंगे इंशाअल्लाह pcheti kasht के हवाले से। जिन दोस्तों ने नवंबर के आखिरी हफ़्ते में या दिसंबर के पहले हफ़्ते में बिजाई की है, उस हवाले से वो उसको अब तकरीबन पहला पानी लगने वाला है। लगने वाला हो या थोड़ी देर हो तो उन दोस्तों को चाहिए कि वो जल्द अज़ जल्द उसकी पहली आबपाशी को मुमकिन बनाएं। जिन दोस्तों ने डीएपी उसके नीचे डाली है तो वो मज़ीद उसके लिए ये है कि एक बोरी सरसब्ज़ नाइट्रोफास और जब वत्तर आए तो उसको एक बोरी यूरिया की उसमें छट्टा करवाएं, क्योंकि पिछेत होने की वजह से उसको अब डबल जो खुराक की ज़रूरत है। और कोशिश करें कि जो भी खुराक पूरी सीज़न में देनी है उसका कम अज़ कम सत्तर से अस्सी परसेंट जो है वो पहली आबपाशी पर उसको दे दें, ताकि वो जल्द अज़ जल्द जो है टिलर मुकम्मल करे। और टाइम जैसा जैसा थोड़ा बचता जा रहा है तो मौसम भी कोई ख़ातिर ख़्वाह ठंड नहीं है, ये अगरचे धुंध होती है लेकिन दस ग्यारह बजे सूरज जब निकलता है तो टेम्परेचर ज़्यादा हो जाता है। मतलब कि अभी मैं ये जब फ़सल को देखा है तो पसीना आ रहा है माथे पर, ये टेम्परेचर है। तो टेम्परेचर भी कोई ख़ातिर ख़्वाह डाउन नहीं हो रहा। अभी आगे कोई हफ़्ता दस दिन तक बल्कि ज़्यादा दिनों तक बारिश की भी कोई उम्मीद नहीं है। मौसम भी खुश्क है और टेम्परेचर जो है वो दिन का तकरीबन बीस से ऊपर ही जाएगा। तो इसलिए ये चाहिए कि जल्द से जल्द जो है वो उसकी आबपाशी को मुमकिन बनाएं और साथ में जो है उसको ज़्यादा से ज़्यादा जो खुराक है उसकी वो उसको अप्लाई करें। अगर डीएपी नहीं डाली पहले बिजाई के वक्त तो अब उसको दो बोरी सरसब्ज़ नाइट्रोफास पहले पानी पर और जब उसको वत्तर आए तो उसको एक बोरी जो है वो यूरिया की दें। और इसके अलावा जो मौसमी काश्त है, जिन दोस्तों ने कर ली थी काश्त टाइम पे नवंबर के पहले हफ़्ते में, उसको दूसरा पानी लग रहा है तो उसको भी कोशिश करें कि जितनी जल्दी मुमकिन हो सके यूरिया उसका पूरा करें। और जिन दोस्तों ने दूसरा पानी लगा लिया है, यूरिया की दूसरी खुराक जो है वो भी अप्लाई कर दी है, तो उनके लिए मशवरा ये है कि वो किसी भी अच्छी कंपनी का एक जो है वो स्प्रे एन पी के का ज़रूर करें, क्योंकि कुछ तो इस दफ़ा germination का इशू भी आया है, germination कम हुई है और उसके बाद अब जो पचपन साठ दिन की फ़सल हो रही है तो उसको बारिश भी नहीं हुई, कोई टेम्परेचर भी लो लो नहीं हुआ, टेम्परेचर भी तकरीबन बीस के ऊपर ही जा रहा है। तो उसको इस वक्त ज़रूरी है कि एक इजाफी स्प्रे किया जाए एन पी के का। और जिन दोस्तों ने यूरिया कम डाली है, मतलब यूरिया इस दफ़ा सही नहीं मिल रही, तो उन्हें चाहिए कि वो एक या दो स्प्रे जो है वो दो किलो यूरिया जो है उसको सौ लीटर पानी या एक सौ बीस लीटर पानी इस्तेमाल करें उसमें और वक्ती तौर पे जो है उसको स्प्रे करें यूरिया का। एक तो ज़रूर करें, इसके बाद अगर टेम्परेचर लो हो जाता है, कोई बारिश आ जाती है अल्लाह ताला की तरफ से, तो फिर तो ठीक है, नहीं तो एक दो इजाफी स्प्रे जो है वो यूरिया के उसको करें। तो ये है आज तक की अपडेट्स पहले पानी के हवाले से और जो gandum जो है वो दूसरा पानी जिसको लग चुका है उसके हवाले से। तो इस हिसाब से अगर हम चलें तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला के फ़ज़ल करम से हम एक अच्छी फ़सल फ़सल जो है वो ले लेंगे। वासलाम।